Good morning friends, GNM second year का मेडिकल सर्जिकल फर्स्ट का मैं नेक्स्ट टॉपिक का स्टार्ट कर रहा हूँ, पाइलोनेफ्राइटिस। पाइलोनेफ्राइटिस क्या है? पाइलोनेफ्राइटिस जाने से पहले हम आपको बात करेंगे, अब पहले जो पिक्चर जो ऊपर दिखाई दे रहा है पहले उसके बारे में बात करेंगे। देखिए, एक है नॉर्मल किडनी और एक है पाइलोनेफ्राइटिस किडनी। दोनों किडनी को आपको देखने से कुछ आपको अनुभव होता होगा। जो नॉर्मल किडनी है उसमें टोटल सिस्टम सही काम कर रहा है, जो लेकिन जो पाइलोनेफ्राइटिस है इसमें जो कॉर्टेक्स है, पिरामिड है, उसके अंदर इन्फ्लामेशन आ गया है, उसके अंदर मवादें आ चुकी है। मतलब कि जब पिरामिड के अंदर, पायरामिड के अंदर, कॉर्टेक्स के अंदर जब इन्फ्लामेशन होता है, मवादें भर जाती है, तो इसको हम लोग पाइलोनेफ्राइटिस कहते हैं। और एक टाइप से ये क्या है, इन्फेक्शन है। एक क्या है, पाइलोनेफ्राइटिस मीन्स कि एक टाइप से ये इन्फेक्शन है जो गुर्दों में होने वाले एक प्रकार की बीमारी है, इन्फेक्शन बीमारी है, संक्रमण की बीमारी है। ये बीमारी मूत्राशय मार्ग और मूत्राशय में हो सकता है और ये बीमारी धीरे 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 गुर्दा तक फैल जाता है, इसलिए इसको मेडिकल भाषा में पाइलोनेफ्राइटिस बोलते हैं। पाइलोनेफ्राइटिस के क्या क्या लक्षण होते हैं? पाइलोनेफ्राइटिस जो होता है इसके चलते आपके तेज बुखार आएगा, पेट में दर्द होगा, कमर में दर्द होगा, जब पेशाब करने जाइएगा तो जलन पैदा होगा, पेशाब में खून आएगा, मवाद आएगा, आपको बार बार पेशाब आएगा, पेशाब में बदबू आएगा और झागदार पेशाब बनेगा। तो समझ लीजिए कि आपको पाइलोनेफ्राइटिस का शिकायत आ चुका है। पाइलोनेफ्राइटिस के चलते आपको जी मिचलाता भी है, आपको बदन दर्द करता है, थकान महसूस होता है, कमजोरी महसूस होती है। इसके क्या क्या कारण हो सकते हैं? इस जो पाइलोनेफ्राइटिस मैंने पहले ही बताया कि ये इन्फेक्शनल बीमारी है, इसके मतलब कि ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन बीमारी है जिसके जो कि पेशाब के रास्ते शरीर के अंदर प्रवेश करती है और प्रवेश करके धीरे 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 ये मूत्राशय मार्ग या मूत्रवाहिनियों के द्वारा ये किडनी तक पहुंच जाता है और इन्फे-, इनका इन्फेक्शन किडनी में जा किडनी तक पहुंच जाता है और किडनी को ये इन्फेक्शन कर देता है, संक्रमित कर देता है। और ये बीमारियां देखा गया है कि सबसे ज़्यादा महिलाओं में ज़्यादा होता है, क्योंकि महिलाओं में थोड़ा सा गंदगी का शिकायत ज़्यादा सुनने में आता है, जिसके चलते महिलाओं में पाइलोनेफ्राइटिस का शिकायत ज़्यादा होता है पुरुषों के अपेक्षा। जिसके चलते क्या होता है, जो मूत्र मार्ग होता है उसके अंदर क्या होता है, रुकावट आ जाती है, क्योंकि इन्फेक्शन होने के कारण, संक्रमण होने के कारण जो मूत्र वाहिनियाँ होती हैं उसमें संग रुकावटें पैदा कर देती है, जो आसपास के जो उसके क्षेत्र होते हैं उसमें इन्फेक्शन पैदा कर देते हैं, जिसके चाहे जो व्यक्ति को कैथेटर का प्रयोग किया जाता है तो कैथेटर के कारण भी आपको मूत्राशय में इन्फेक्शन होने की संभावना बढ़ जाता है। आप इसको कैसे डायग्नोसिस कीजिएगा? पहले हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो पहले आपको फिजिकली टेस्ट के बाद आपको डॉक्टर पेशाब का सैंपल लेते हैं, उसके बाद वो टेस्ट के लिए भेजा जाता है ताकि इसमें किस टाइप का बैक्टीरिया का इन्फेक्शन है। उसके बाद उससे नहीं होता है तो उसको अल्ट्रासाउंड, सीटी स्कैन, एक्सरे द्वारा टेस्ट किया जाता है और ब्लड टेस्ट के बाद पता चलता है कि इसमें किस टाइप का इन्फेक्शन हो रहा है। उसके बाद उसको दवाई डॉक्टरी सलाह के हिसाब से एंटीबायोटिक दिया जाता है। डॉक्टरी सलाह के हिसाब से जितना दिन का कोर्स होता है उतना दिन का कोर्स किया जाता है। एंटीबायोटिक दवाओं में आपको एम्पीसिलिन तो होता है, सिप्रोफ्लॉक्सासिन होता है, लिवोफ्लॉक्सासिन होता है, कोट्रिमॉक्साजोल दिया जाता है। यदि उससे भी ठीक नहीं हो रहा है दवाओं के बाद तो आपको लास्टली उपाय होता है सर्जरी, जहाँ पर सर्जरी करके उन इन्फेक्शन को हटाया जाता है, उनको दूर किया जाता है ताकि पेशेंट ठीक ठाक से अपना लाइफ स्टाइल जी सके। Thank you. Channel को आप लोग लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.